हेलो स्टूडेंट्स, जय श्री कृष्णा। ये आपका लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन, प्रकाश अपवर्तन और परावर्तन का चैप्टर था, और उसमें आज हम ये आठ तारीख इस पर पड़ी हुई है। उस दिन मैंने इसको दिखाने की कोशिश की थी, लेकिन उसको मैं आपके वीडियो में शेयर नहीं कर पाया। तो आज हम दस तारीख में, दस जून में हम आज इसकी स्टडी कर रहे हैं, लाइट रिफ्लेक्शन एंड रिफ्रैक्शन का पार्ट नंबर फाइव। तो परावर्तन के बारे में हमने बात कर ली है, प्रका, परा, प्रकाश के परावर्तन, अवतल दर्पण के उपयोग, उत्तल दर्पण के उपयोग, ठीक है, और भी बहुत सारी चीज़ें, दर्पण सूत्र, इवन देन लेंस सूत्र भी हमने कर लिया, हालांकि ये अपवर्तन का हिस्सा था, लेंस सूत्र और दर्पण सूत्र। तो प्रकाश का अपवर्तन क्या है? प्रकाश जो परावर्तन था उसमें तो था प्रकाश जो है एक समतल और चमकदार धरातल से टकराया और टकरा करके वापस से मीडियम में चला गया। बट अपवर्तन क्या है? प्रकाश का अपवर्तन, रिफ्रैक्शन, बहुत ही माइनर सा डिफरेंस है इंग्लिश में। रिफ्लेक्शन मतलब परावर्तन, रिफ्रैक्शन मतलब अपवर्तन। तो रिफ्रैक्शन में क्या होता है, जब प्रकाश एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाता है तो सीधी सी बात है अपने रास्ते से विचलित हो जाएगा। ये प्रकाश का अपवर्तन है। इसमें अब इसके नियम होते हैं अपवर्तन के। तो अपवर्तन के नियमों में पहला नियम है आपतित किरण, अपवर्तित किरण, अविलंब तीनों एक ही तल पे मिलते हैं। जब प्रकाश विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाएगा तो वो अविलंब की ओर झुक जाएगा, और जब प्रकाश सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगा तो अविलंब से परे हट जाएगा। तीसरा पॉइंट है, दो अलग अलग माध्यमों के लिए आपतन कोण और अपवर्तन कोण का जया का अनुपात सदैव एक स्थिरांक होता है। ये क्या कह रहा है, दो अलग अलग माध्यम हैं, मान लीजिए प्रकाश जो है वायु से कांच में गया है, या कांच से वायु में आया है, या पानी से कांच में गया, तो जो आपतन कोण है और जो अपवर्तन कोण है उनकी जया, जया का मतलब है साइन वैल्यू, साइन में वैल्यू जो होती है वो जया कहलाती है, ठीक है। आपतन कोण की ये इंसिडेंट एंगल और अपवर्तन कोण के साइन थीटाओं की वैल्यू का अनुपात दो अलग अलग माध्यमों के लिए एक स्थिर संख्या होती है। और इसको और नोट कर लीजिए, इसको स्नेल का अपवर्तन नियम भी कहते हैं, अपवर्तनांक, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स, अपवर्तनांक, क्या अपवर्तनांक, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स कहते हैं। तो sine I by sine R जो है वो आपका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है, अपवर्तनांक है। ठीक है जी, इसके बाद हम चलते हैं तो अपवर्तनांक दो अलग अलग माध्यमों के लिए होता है। एक तो होता है sine i by sine r, या इसी को दूसरे मीडियम वे से इंडिकेट कर सकते हैं, पहले माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल, ये भी इसका अपवर्तनांक ही है। ठीक है जी, तो अपवर्तनांक। और एक और बात बताऊंगा, ये बहुत बार कंफ्यूज कर देता है, बहुत बार आंसर ऐसे पूछ लेता है क्वेश्चन, अपवर्तनांक की इकाई क्या है। देखिए अपवर्तनांक क्या है, एक अनुपात है। पिछले पेपर में, पिछले उसमें मैंने आपको बताया था, ठीक है जी, पिछले उसमें भी मैंने आपको बताया था, एक ऐसी ही इकाई थी जो कि अनुपातों के ऊपर आधारित थी, यानी कि ठीक है, तो अनुपातों के ऊपर जो आधारित इकाइयाँ होती हैं उनका कोई भी जो यूनिट इकाई नहीं होती। अपवर्तनांकों को किस में मापेंगे, कोई यूनिट नहीं है अपवर्तनांक की। ऐसे ही उस दिन जो है आपका था, ये आपका डायग्राम है, ये क्या है, एक कांच की स्लैब के द्वारा प्रकाश का अपवर्तन मैंने दिखाने की कोशिश की है इस डायग्राम में। ठीक है, तो ये कांच की एक स्लैब है पी क्यू आर एस, और इस स्लैब पर ए बी आपतित किरण है, यानी ए बी पर कोई वस्तु रखी हुई है, उससे ये वस्तु प्रकाश आ रहा है, और एल और एम जो है वो अभिलंब है। ठीक है, ए बी आपतित किरण है। तो जब प्रकाश, क्योंकि यहाँ पे क्या है, वायु है, और ये क्या है, कांच की स्लैब है, तो कांच है, तो ये क्या है, प्रकाश सघन विरल माध्यम। ये वायु कैसा माध्यम है, विरल। विरल का मतलब है जिसके कण जो है वो दूर दूर हों, और सघन माध्यम वो है जिसके कण नज़दीक नज़दीक हों। अभी दोबारा से जब ये वायु में पहुंच गया तो यहाँ पे भी माध्यम दोबारा से क्या हो गया, विरल हो गया। ठीक है जी, अभी क्या है, जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से यहाँ वायु, यहाँ वायु से निकल करके कांच में आ गई, तो ये सीधे सीधे इस तरह से जानी चाहिए थी, लेकिन इस तरह से ना जा करके ये थोड़ी सी बेंड हो गई। ठीक है, आपको दिखाई भी दे रहा होगा। तो कौन आई का जो अनुपात है, आई, आई की जो वैल्यू है वो बड़ी है, आपको अनुपात ये दिखाई दे रहा होगा।
अब अब ज़्यादा क्लियरली दिखाई दे रहा होगा। तो जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है तो वह अभिलंब की ओर झुक जाती है। दूसरी पॉइंट, जब प्रकाश की किरण सघन माध्यम से, ये सघन माध्यम है, ये विरल माध्यम है वापस, तो ये अभिलंब से परे हट गई और इस किरण का नाम आप देते हैं निर्गत किरण। जो किरण बाहर निकल गई वापस उसी माध्यम में निकल गई वो निर्गत किरण। जो किरण अंदर आ रही थी वस्तु से वो आपतित किरण, और जो किरण अपने रास्ते को चेंज करके जो वर्ड आ रहा था वो है अपवर्तित किरण। इसमें इन तीनों की डेफिनेशन पूछ सकता है। अपवर्तित किरण किसे कहते हैं, आपतित किरण किसे कहते हैं। पहले पेज पे जो मैं बता रहा था वो था आवर्धन, m बराबर एच डैश बटे एच। अब मुझे ध्यान आया, मैंने इसलिए उस टॉपिक को छोड़ ही दिया था। एच डैश बटे एच, ये भी अनुपात ऊंचाइयों का अनुपात है। और अभी अभी जो बताया sine I by sine R, या पहले माध्यम में प्रकाश की चाल बटे दूसरे माध्यम में प्रकाश की चाल अपवर्तनांक, इन दोनों की कोई इकाई नहीं है। किस किस की इकाई नहीं है? एक आवर्धन की नहीं है और एक, ठीक है, एक आवर्धन की नहीं है और एक अपवर्तनांक रिफ्रैक्टिव इंडेक्स की नहीं है। चलिए आगे चलते हैं, ठीक है जी। तो अब इस तरह से इनके डेफिनेशन पूछ सकता है, आपतन कोण क्या है, अपवर्तन कोण क्या है, निर्गत कोण क्या है। तो निर्गत कोण क्या है, अभिल निर्गत किरण और अभिलंब के बीच का कोण। आपतन कोण क्या है, अभिलंब और आपतित किरण के बीच का कोण। अपवर्तन कोण क्या है, अभिलंब और अपवर्तित किरण के बीच का कोण। तो ये जो पॉइंट है वो आपका यहाँ पर क्लियर होता है। और इसके बाद हम चलते हैं उत्तल लेंस में जो प्रतिबिंब बनाते हैं वो उसमें भी जैसे कि दर्पण में तीन चार विकिरणें थीं, ऐसे ही उत्तल लेंस में या दर्पण लेंस में प्रतिबिंब बनाने के लिए तीन विकिरणें होती हैं। तीन विकिरणें वो कौन कौन सी हैं? मुख्य अक्ष के समांतर आने वाले प्रकाश की किरण मुख्य फोकस में से गुजर जाएगी। इसमें फोकस दोनों तरफ होगा, इसमें जो बीच में जो बिंदु होता है वो प्रकाशिक केंद्र होता है। क्या होता है? प्रकाशिक केंद्र। तो प्रकाशिक केंद्र किसे कहते हैं, इसकी परिभाषा आपसे पूछ सकता है। बाकी सारी चीजें समान है, ठीक है, मुख्य अक्ष भी समान है, मुख्य फोकस भी समान है, फोकस दूरी भी समान। प्रकाशिक केंद्र क्या है? लेंस के मध्य में स्थित वह बिंदु जिसमें से गुजरने वाले प्रकाश की किरण अपने पथ से बिना विचलित हुए सीधी निकल जाए, ये प्रकाशिक केंद्र कहलाता है। ठीक है जी। तो प्रकाशिक केंद्र ये ओ पॉइंट है, इसी से सभी दूरियां मापी जाती हैं लेंस के। तो ये जो है प्रकाशिक केंद्र है। मुख्य अक्ष के समांतर जो प्रकाश की किरण आती है वो मुख्य फोकस से होकर गुजरती है। एक पॉइंट। दूसरा पॉइंट, दूसरी जो पॉइंट है वो मुख्य, अगर कोई किरण मुख्य फोकस में से ही गुजर रही है तो वो अपवर्तन के पश्चात मुख्य अक्ष के समांतर आ जाएगी। ठीक है जी। और बाकी इसमें ये मैं आपको बता देता हूँ थोड़ा सा। ये किरण जो, ये कौन सा दर्पण लेंस है? उत्तल लेंस है। ये कौन सा लेंस है? उत्तल लेंस है। और उत्तल लेंस समांतर आने वाली सभी प्रकाश की किरणों को एक जगह इकट्ठा कर देता है। इसका मतलब वर्ड ध्यान रख लेना, कंफ्यूज मत हो जाना, अभिसारी लेंस है, अभिसारी। और इसी के साथ में इसका दूसरा डायग्राम दिखा रखा है। ये अवतल लेंस वाला डायग्राम था। ये अवतल लेंस क्या करता है? किरणों को चारों तरफ फैला देता है। आपको अपनी हेल्प बुक में या बुक में इसको मिल जाएगा। तो ये किरणों को फैला देता है, तो इसलिए इसका नाम क्या है? अपसारी लेंस है, अपसारी। ठीक है जी। आफ्टर ऑल ये तीसरा पॉइंट था इसमें, जिसमें कि प्रकाशिक केंद्र से गुजरने वाली किरण अपने पथ से बिना विचलित हुए बाहर निकल जाती है। ठीक है जी। तो अवतल दर्पण में दो तरह के प्रतिबिंब बन रहे हैं। अवतल दर्पण में दो स्थितियों में प्रतिबिंब बन रहा है और सदैव आभासी प्रतिबिंब बनता है। ये पॉइंट आपको नोट कर रखना है। अवतल दर्पण में बना प्रतिबिंब, अवतल दर्पण नहीं, अवतल लेंस, अवतल लेंस द्वारा बना प्रतिबिंब जो है आभासी है। और आभासी प्रतिबिंब हमेशा सीधे होते हैं। तो ये क्या है, अनंत पर जब वस्तु रखी है तो ये किरणों को क्या करता है, अपसारित कर देता है, फैला देता है। इसने आगे की ओर फैला दी, लेकिन पीछे बढ़ाने पर हमें ऐसा लगेगा कि ये कहीं मिलती हुई प्रतीत हो रही हैं। तो प्रतीत हो रही हैं कहाँ? फोकस पर। क्या अनंत पर रखी वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बना? फोकस पर बना। कैसा बना? आभासी बना। आभासी है तो सीधा होगा और वस्तु के आकार से छोटा है, ये तो बिंदु आकार का है। और जब वस्तु जो है अनंत और प्रकाशिक केंद्र इन दोनों के बीच में कहीं भी है तो उसका प्रतिबिंब कहाँ बना? एफ और ओ के बीच में। कैसे? मुख्य अक्ष के समांतर किरण गई, ये तो इसने फैला करके आगे निकाल दी, लेकिन हमने क्या किया, इसको पीछे की ओर बढ़ाया और एक किरण प्रकाशिक केंद्र में से ये तो सीधी सीधी निकलेगी निकलेगी, ये दोनों किरणें जहाँ मिली वहाँ पर एक आभासी प्रतिबिंब A dash B dash, A dash B dash प्रतिबिंब बना। ए बी वस्तु थी, आभासी बना, सीधा बना, वस्तु के आकार से छोटा बना। और इसके बाद में ये उत्तल लेंस द्वारा बने प्रतिबिंब हैं। जब वस्तु अनंत पर होती है तो उसका प्रतिबिंब मुख्य अक्ष के समांतर आने वाली सारी किरणें मुख्य फोकस पर मिल जाती हैं। वास्तविक होता है, उल्टा होता है, वस्तु के आकार से छोटा होता है, बिंदु आकार का होता है, एफ पर होता है। ठीक है जी। और इसके अलावा हो सकता है।